Hello dosto, aaj ke is video mein मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपनी फायर बोल्ट की स्मार्ट वॉच में टाइम और डेट को सही कैसे कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों अभी आप यहां पर देख सकते हैं मेरी जो स्मार्ट वॉच में यहां पर टाइम बता रहा है वो बारह बजकर चौदह मिनट बता रहा है, जबकि अभी जो टाइम हो रहा है वो एक बजकर ग्यारह मिनट हो रहे हैं। और यहाँ पर अगर मैं आपको डेट दिखाऊं तो यहाँ पर एक जनवरी बता रहा है स्मार्ट वॉच में, जबकि आज जो डेट है वो पाँच जुलाई है। तो यहाँ पर मेरी स्मार्ट वॉच में जो है वो टाइम और डेट बिल्कुल गलत हो रही हैं। तो इसको सही कैसे करना है पूरा प्रोसेस इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो दोस्तों अपनी फायर बोल्ट की स्मार्ट वॉच में टाइम और डेट को सही करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी स्मार्ट वॉच को अपने मोबाइल से कनेक्ट करना होगा। और मोबाइल से कनेक्ट करने के लिए आपको अपने मोबाइल में एक ऐप को डाउनलोड करना होगा। ऐप को डाउनलोड करने के लिए आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है डा फिट, ये आपको सर्च कर लेना है। यहाँ पर आपको ये वाली एक ऐप मिलेगी, इस ऐप को आपको अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपको इस ऐप को ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर अगर आप इन सभी डिटेल्स को भरना चाहते हैं तो यहाँ पर से क्लिक करके आप इनको सभी डिटेल्स को यहाँ पर भर सकते हैं, नहीं तो आप इनको ऐसे ही छोड़ दीजिए और उसके बाद में नीचे डन पर क्लिक कर दीजिए। डन पर क्लिक करने के बाद ये जो ऐप है वो कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर नीचे आपको एक वॉच का आइकन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऊपर आपको एड ए डिवाइस का ऑप्शन मिलेगा, एड ए डिवाइस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको लोकेशन परमिशन को ऑन करना होगा, तो while using the app first option है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अलाउ करना है। अब यहाँ पर से आपको अपने ब्लूटूथ को ऑन करना है, तो यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है और आपका जो ब्लूटूथ है वो ऑन हो जाएगा। अब यहाँ पर से ये आपकी स्मार्ट वॉच को सर्च करेगा, तो यहाँ पर हमारी जो स्मार्ट वॉच है वो यहाँ पर आ चुकी है। तो इसी तरह से आपकी जो स्मार्ट वॉच है वो यहाँ पर दिखाई देगी, तो उस पर आपको एक बार क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से आपकी जो स्मार्ट वॉच है वो आपके मोबाइल से कनेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। और ये देखिए कनेक्ट हो चुकी है। और जैसे ही कनेक्ट हो जाएगी तो आपकी जो स्मार्ट वॉच का टाइम है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर से सेट हो जाएगा। जैसे कि दोस्तों अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं जो अभी टाइम हो रहा है वो एक बजकर सोलह मिनट हो रहा है और यहाँ पर स्मार्ट वॉच में भी एक मिनट, एक बजकर सोलह मिनट हो चुका है। और इसी तरह से यहाँ पर मैं डेट भी दिखा देता हूँ आपको, तो मोबाइल में भी पाँच जुलाई है और यहाँ पर स्मार्ट वॉच में भी पाँच जुलाई हो चुकी है। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने मोबाइल से अपनी वॉच को कनेक्ट करके टाइम और डेट को सही कर सकते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।